Hello and welcome everybody to Parcham classes. Parcham classes के polity सेशंस में आपका बहुत बहुत स्वागत है। हम जो यहाँ पे polity के सेशंस कर रहे हैं वो है SSC के पर्सपेक्टिव से। किसके पर्सपेक्टिव से? SSC के पर्सपेक्टिव से। सो, हम जितनी भी अभी पढ़ाई करेंगे, जितना भी डिस्कशन करेंगे, जो भी बात करेंगे वो SSC के पर्सपेक्टिव से करेंगे, ना कि UPSC के पर्सपेक्टिव से करेंगे। तो अगर आपको UPSC के पर्सपेक्टिव से देखना है तो आप प्लेलिस्ट अवेलेबल है चैनल पे, आप वहां जाके चेकआउट कर सकते हैं, या नहीं तो डायरेक्टली आप यूट्यूब पे भी सर्च कर सकते हैं विद my name, तो आपको UPSC की प्लेलिस्ट मिल जाएगी। अभी हमें SSC की बात कर रहे हैं तो SSC जितना ही कंटेंट कंटेंट है उसी लेवल की बातें हैं, ये ध्यान रखना है आपको, ठीक है। तो आज हम पढ़ेंगे historical background of the constitution. क्या पढ़ेंगे आज चैप्टर हम? Historical background of the Indian constitution. तो सबसे पहले तो Indian Constitution होता क्या है या कॉन्स्टिट्यूशन क्या होता है for any country for that matter. अगर हम किसी भी कंट्री के कॉन्स्टिट्यूशन की अगर बात करें तो कॉन्स्टिट्यूशन होता क्या है? So constitution is the supreme law of any country, ठीक है। किसी भी कंट्री का सुप्रीम लॉ है, यानी कि वो कंट्री किस तरीके से गवर्न होगी, किस तरीके से उसके इंटरनल अफेयर्स और एक्सटर्नल अफेयर्स मैनेज किए जाएंगे, कौन कौन सी पोजीशंस होगी, कौन कौन सी डेलीगेशंस होंगे, ये सब आपको कॉन्स्टिट्यूशन बताएगा। किस तरीके से एक स्टेट मैनेज होती है वो पूरी की पूरी डिटेल आपको कॉन्स्टिट्यूशन में दी जाएगी। तो इस देश को गवर्न करने के लिए कानून कौन बनाएगा, कहाँ बनाएगा, कौन से हाउसेज ऑफ Parliament होंगे, या फॉर that matter Parliament क्या होगा, लोकसभा क्या होता है, राज्यसभा क्या होता है। सिमिलरली इस कानून को जो बनाया उसको एग्जीक्यूट किस तरीके से किया जाएगा, किसके पास एग्जीक्यूटिव पावर्स रहेंगी, कौन कौन इसके इंप्लीमेंटेशन में रोल प्ले करेगा। Then आपकी जुडिशरी क्या काम करेगी, किस किस लेवल पे आपकी जुडिशरी काम करेगी, सेंट्रल लेवल पे करेगी या आपकी स्टेट लेवल पे काम करेगी, कौन से कोर्ट्स होते हैं, किस तरीके से जजेस ऑफ कोर्ट्स डिसाइड होते हैं, ये सारा सिस्टम आपको कहां बता रखा है? आपको बता रखा है आपके कॉन्स्टिट्यूशन में। तो ऑल इन ऑल शॉर्ट अगर क्रक्स में हम बात करें तो कॉन्स्टिट्यूशन किसी भी देश की पूरी कहानी बताता है कि ये देश किस तरीके से मैनेज करेगा, यहाँ पे स्ट्रक्चर क्या है, पूरे कहानी पूरे देश का स्ट्रक्चर क्या है, किस तरीके से काम करेगा, फेडरल स्ट्रक्चर है, यूनिटरी स्ट्रक्चर है, ये सब बातें हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बनाएगा। तो जैसे जैसे कॉन्स्टिट्यूशन हम पढ़ेंगे वैसे वैसे हमें समझ में आता जाएगा कि इसके अंदर क्या क्या चीजें। So historical background of the constitution. अब कॉन्स्टिट्यूशन हमें समझ में आ गया, constitution is the supreme law. लेकिन ये जो कॉन्स्टिट्यूशन है हमारे देश का, ये दुनिया का सबसे बड़ा लेंदी रिटन कॉन्स्टिट्यूशन है और इसको बनाने में हमें दो साल ग्यारह महीने अट्ठारह दिन लग गए। तो ऑब्वियस सी बात है कि ऐसा तो था नहीं कि ओवरनाइट बन गया, रात में कोई सोया, सुबह उसको याद आया चलो कॉन्स्टिट्यूशन लिख देते हैं, पूरा देश इस तरीके से चलेगा। आज की तारीख में हमारी डेढ़ सौ करोड़ के अराउंड पॉपुलेशन है, तो उसको गवर्न करने के लिए कुछ कॉन्क्रीट हमारे पास बुक होनी चाहिए, कॉन्क्रीट लॉ होना चाहिए, और वो लॉ हमारा मेंशन है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में। और इसको बनाने में भी बहुत समय और बहुत मेहनत लगी, बहुत पैसा भी लगा, तो हमने खूब सारा इनपुट दिया जब जाके हमारा ये कॉन्स्टिट्यूशन निकला।
तो अब हमें क्या पढ़ने की जरूरत है कि हमारा जो ये कॉन्स्टिट्यूशन बना है, क्या बना है वो हम आगे पढ़ेंगे, लेकिन जो भी बना है वो ऐसा क्यों बना है, मैं ऐसा क्यों हूं, ठीक है ना। मतलब कॉन्स्टिट्यूशन जो आज हमने हमारा जो 1950 से हम मानते हुए आ रहे हैं कि ये हमारे देश का संविधान है, इससे हमारा देश चलेगा, तो उस कॉन्स्टिट्यूशन को पर्टिकुलरली वैसा डिजाइन क्यों किया गया, तो उसके पीछे की पटकथा हम पढ़ेंगे आज, हिस्टोरिकल बैकग्राउंड, कि हमें कॉन्स्टिट्यूशन बनाने की जरूरत क्यों पड़ी और बनाया तो ये क्यों बनाया, उसके पीछे की कहानी हम पढ़ना चालू करेंगे, ठीक है। कैसे कैसे हमारा इवोल्यूशन हुआ कॉन्स्टिट्यूशन का और फाइनली ये रूप लिया हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, ठीक है। सो इसके लिए भी पहले हम थोड़ी सी ब्रीफिंग ले लेते हैं कि हमें पढ़ना कहां से है। अब ऐसे तो हमारे अनंत काल से हम चालू करते हैं, जब से हमारे रामायण महाभारत है तो तब से हमें पढ़ना पड़ेगा, पर ऐसा नहीं है, हमें कब से करना है, जब से हमारा रीसेंट टाइम की बात कर रहे हैं कि भैया जब से हम इसको फॉलो कर रहे हैं, यानी कि 1947 जब हमारा देश आज़ाद हुआ और उससे पहले जब हमारा क्या बोलते हैं हमारे अंग्रेजों ने हमारे ऊपर राज किया, हुकूमत करी, तब से हम उसको कॉन्टेक्स्ट में लेते हैं। बैकग्राउंड कहानी चालू होती है सन 1600 के अराउंड, सन 1600 के अराउंड। तो जब हमारी पहली मुलाकात हुई ब्रिटिशर्स से, ठीक है, तो सन 1600 के अराउंड जो ब्रिटिशर्स थे, अंग्रेज लोग थे, वो हमारे देश में आए ट्रेडिंग करने, ट्रेडिंग एक्टिविटीज कैरी ऑन करने के लिए, यानी कि बिजनेस करने, धंधा करने, ठीक है। तो ये जब आए थे ईस्ट इंडिया कंपनी के नाम से, क्या नाम था, ईस्ट इंडिया कंपनी के नाम से, तो इनके इंटेंशंस बहुत क्लियर थे। इनको सिर्फ पैसा कमाना था और कोई मतलब नहीं था, सिर्फ धंधा करना था, इनका राज करने, रूल करने का कोई इंटेंशन नहीं था जब ये सन 1600 में आए थे। क्लियर है बात। तब और भी यूरोपियन कंट्रीज थी, स्पेन, पोर्चुगल, ऐसी कंट्रीज हमारे यहाँ पे ट्रेड करती थी, लेकिन ब्रिटिशर्स की ये पहली कंपनी थी East India Company, British East India Company बोलते थे इसको, जो कि हमारे यहाँ पे ट्रेड करती थी। ये बहुत सारी चीज़ें हमारे यहाँ से एक्सपोर्ट करते थे और वहाँ पे जाके ह्यूज प्रॉफिट्स रीपिन करते थे और अच्छा खासा खुशहाल जीवन जीते थे। क्लियर है। आए कैसे थे ये? ये आए थे with the royal charter from Queen Elizabeth. Royal charter बोले तो कि एक्सक्लूसिव राइट्स है इनके पास कि they will be the only British company, only British company, European company की बात नहीं कर रहा हूं मैं, मैं बोल रहा हूं ब्रिटिश कंपनी, इकलौती ब्रिटिश कंपनी जो हमारे देश में जाके ट्रेड करेगी। ऐसी मोनोपोली का ऑर्डर ये लेके आए थे from their queen, Queen Elizabeth. उस टाइम की जो क्वीन थी क्वीन एलिजाबेथ, उन्होंने इनको ये ऑर्डर या इन्होंने इनको एक परमिशन दी, ऑर्डर से भी ज्यादा परमिशन दी कि आप जाके हिंदुस्तान में ट्रेड करिए और पैसा लेके आइए हमारे देश में, मस्त रहिए, और कोई ब्रिटिश कंपनी नहीं आएगी। सो, अच्छा खासा चल रहा था, सौ डेढ़ सौ साल तक इनका यही सिस्टम चल रहा था कि भैया हम धंधा करेंगे, पैसा कमाएंगे और अच्छे अच्छे प्रॉफिट हमारे देश में, हम हमारे अमीर होंगे, मस्त सोने की चिड़िया हमारा देश था ही, तो पैसे की कोई कमी थी नहीं हमारे पास। लेकिन धीरे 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 जाके इनका क्या हुआ, इनके पॉलिटिकल इंटरेस्ट भी जागने लगे और ये अब कंट्रोल करने वाली सिचुएशन में आ गए, क्योंकि एक तो ये अमीर बन गए, इतने इतने रईस बन गए, इतना पैसा इन्होंने कमाया, तो ऑब्वियस सी बात है पावर इनकी हमारे देश में बढ़ती रही और इनकी फुटिंग स्ट्रांग होती गई। तो अब अब इनके इंटरेस्ट और बढ़ने लगे और ये अब हमारे को गवर्न करना चाह रहे थे इस वजह से इनके छोटे मोटे लड़ाइयां भी चलती रहती थी, जो हमारे यहाँ के राजे रजवाड़े हुआ करते थे या जो मुगल एम्परर्स हुआ करते थे, उनसे इनकी लड़ाइयां चलती रहती थी छोटी मोटी। इनमें से ही कुछ एक बड़ी लड़ाई हुई बैटल ऑफ बक्सर और बैटल ऑफ प्लासी 1764 के आसपास, 1764 के आसपास बैटल ऑफ बक्सर, जिसको इन्होंने जीत लिया, इन्होंने जीत लिया। और हमारे एम्परर जो थे Shah Alam, if I am not wrong, ऐसा कोई नाम था उनका, वो हार गए। ठीक है, तो अब इससे क्या हुआ, इनको इनको मिल गए दीवानी राइट्स, इनको मिल गए। अगर जब इन्होंने उनको हराया तो इनके पास दीवानी राइट्स आ गए बंगाल और उड़ीसा के, जहां से ये टैक्स कलेक्शन राइट। तो दीवानी राइट्स क्या होते हैं? Diwani rights are the tax collection and the revenue rights. ठीक है, तो आप इनको बोल दें रेवेन्यू राइट्स। ठीक है, तो अब जो टैक्स कलेक्शन या रेवेन्यू के राइट्स थे, एक तो ये पैसा माल बेच के एक्सपोर्ट करके अपने जो बिजनेस था वो तो कमा ही रहे थे, साथ ही साथ अब इन्होंने क्या करा, इन्होंने दीवानी राइट्स भी आ गए, यानी कि इनके पास देश की जनता से टैक्स लेने का अधिकार भी इनके पास आ गया। देश या फिर हम बोलेंगे इस वाले एरिया के ट्रीटी ऑफ इलाहाबाद में, मतलब बंगाल, उड़ीसा और इधर के एरिया के इनके पास दीवानी राइट्स आ गए, यानी यहाँ के लोगों से ये टैक्स कलेक्शन भी करते हैं। तो अब ये पॉलिटिकली भी एंटर कर चुके हैं, अब ये हमारी गवर्नेंस में भी काम करेंगे। ठीक है, हुआ क्यों? क्योंकि बैटल ऑफ बक्सर ये हार गए और इन्होंने वहां पे अपनी गद्दी स्थापित कर ली बैटल ऑफ बक्सर हरा के, कि भैया अब इस एरिया के जो भी दीवानी राइट्स हैं वो मेरे पास है, उस राजा के पास नहीं है। समझ में आती बात? तो इससे क्या हुआ, ईस्ट इंडिया कंपनी बन गई फुल पैसे वाली, पैसा तो कोई कमी होगी नहीं, क्योंकि जब इतना बड़ा आप ट्रेड से पैसा कमा रहे हैं, फिर आपने इस देश की जो जनता जो काम कर रही है उनसे भी आप टैक्स कलेक्शन कर रहे हैं, तो आपके पास पैसे की कोई कमी नहीं है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली क्या हुआ, कंपनी एज अ होल तो पैसा ना कमा पाई, ऑफिसर जो थे वो बीच बीच में चोरी करप्शन करके पैसा अपनी जेब में डाल देते थे। तो अमीर हुए तो कौन हुए, वहां के ऑफिसर जो इंडिया में प्रेजेंट थे। और तब तो क्या होता था, तब सॉफ्टवेयर होते नहीं थे, सिस्टम होता नहीं था, कंप्यूटर होते नहीं थे, तो आप कंट्रोल भी नहीं रख सकते कि स्मार्टफोन हो, कैमरा लगा लो, ऐसा कोई काम तो सिस्टम था नहीं, तो आप कोई कंट्रोल भी नहीं रख सकते थे। आपका कम्युनिकेशन वो टेक डेज टू रीच, आप हिंदुस्तान से कोई कम्युनिकेशन कर रहे हो तो वहां पे पहुंचने में आपको दिन लग जाते थे। क्लियर है बात? तो कंट्रोल नहीं था, इस वजह से क्या हुआ, EIC itself as a company ज्यादा पैसा नहीं कमा पाई और वो बैंकरप्ट होने लग गई। क्यों बैंकरप्ट होने लग गई? क्योंकि उन्होंने बोला कि भैया हमने एक तो पहले बात हमारे को इस देश में मैनेज करना धंधा, दूसरा अभी रिसेंटली हमारी दो तीन वॉर्स हुई हैं, battle of Buxar, battle of Plassey, Anglo Indian war जो थी, तो इससे हमारा एंग्लो मैसूर वॉर, तो इससे हमारा बहुत सारा जो हमारे रिसोर्सेज हैं वो डिप्लीट हो गए, खत्म हो गए और हम अब बैंकरप्ट हो गए हैं, हमारे पास पैसा नहीं है to run our business, to run our operations in this country. तो ये गए वापस एलिजाबेथ के पास, उनकी क्वीन के पास, कि मैडम हमारे साथ ये ये प्रॉब्लम आ रही है, मतलब जो भी क्वीन थी उनके पास गए, एम्परर के पास, और उनसे बोला कि भैया अब हमारे साथ ये ये प्रॉब्लम आ रही है, तो अब आप बताएं कि हम क्या करें।
हमें पैसे की जरूरत है। तो इनको फिर क्या हुआ, इनको ईआईसी को एक मिलियन पाउंड का लोन इन्होंने लिया अपने एम्परर से, अपने देश से, ब्रिटिशर से, कि भैया आप अपने ऑपरेशंस कैरी ऑन रखें। लेकिन इसकी शर्त में इनको क्या करना पड़ा, इन्होंने बोला कि हमारे जो मैनेजमेंट है वो देखेगी हमारी ब्रिटिश गवर्नमेंट। तो कहानी समझ में आई यहां तक? ईस्ट इंडिया कंपनी के पास पैसा आया लेकिन पैसा गया ऑफिसर्स की जेब में, कंपनी के पास नहीं गया, तो कंपनी रूल नहीं कर पा रही, कंपनी मैनेज नहीं कर पा रही थी अफेयर्स। और इसके लिए फिर इन्होंने लोन मांगा या उधार मांगा इनके एम्परर से कि भैया हमारे को पैसा दो, हम हमारे देश हिंदुस्तान में धंधा आगे कैरी ऑन करना चाहते हैं, क्योंकि undoubtedly it is a profitable country, but क्योंकि अभी रिसेंटली दो तीन वॉर्स हुई हैं तो हमारे रिसोर्सेज डिप्लीट हो गए हैं, हमारे काफ़ी लोगों को नुकसान हुआ है, तो अभी हमारे पास पैसे नहीं है। जैसे स्टार्टअप होता है ना, फंड करते हैं, फंडिंग मांगते, फाइनेंस करते हैं, तो उसी तरीके का सिस्टम तब भी चलता था। तो इन्होंने इनसे पैसा मांगा। आ, अब पैसा मांगा इन्होंने, तो इन्होंने जो क्राउन थे इन्होंने इनसे क्या शर्त रखी कि भैया हम आपके अफेयर्स हम मैनेज करेंगे, हम आपको लोन तो दे देंगे, आप हमें रिटर्न देते रहना जो जो डिसाइडेड स्टिपुलेटेड टर्म्स है, लेकिन अब आपके हिंदुस्तान में जो भी मैनेजमेंट है, लॉ है, उसको हम देखेंगे, हम आपकी पॉलिसीज और प्रोग्राम्स बनाएंगे। ये बात इन्होंने बोली, ठीक है। So British government ready to help but in return started to control EIC, ठीक है। ईस्ट इंडिया कंपनी के ऊपर कंट्रोल किसका रहेगा? ब्रिटिश इंडिया ब्रिटिश गवर्नमेंट का रहेगा, यानी कि वहां के एम्परर का रहेगा। क्लियर है बात? ये चीज हुई, सिस्टम समझ में आया? एम्परर और जो भी ब्रिटिश गवर्नमेंट थी उनका कंट्रोल रहेगा। तो इससे क्या हुआ, अब इन्होंने बोला ईस्ट इंडिया कंपनी ने कि कोई बात नहीं यार, क्या फर्क पड़ रहा है, हमें पैसा मिल रहा है। दूसरा, at ground level, at root level, Hindustan में तो हमारे ही लोग बैठे हैं, वहां पे जो ब्रिटिश गवर्नमेंट में लोग बैठे हैं या एम्परर के जो लोग हैं वो हमसे क्या उखाड़ लेंगे, हमारा क्या उखाड़ लेंगे। तब देखो आपको क्या करना है, इमेजिन तब ऐसी सिचुएशन नहीं थी कि आप फोन पे कंट्रोल रख सकते हो, आप कैमरा के थ्रू कंट्रोल रख सकते हो, आप कम्युनिकेशन में रहोगे। तो एक अलग देश और ये बहुत दूर दूसरा देश, तो यहाँ पे कंट्रोल ऐसा नहीं लगा सकता कि एक कंट्री से दूसरी कंट्री पे कंट्रोल होए। और यही प्रॉब्लम्स थी आगे जाके, यही प्रॉब्लम्स आपको देखेंगे कि मिसमैनेजमेंट की वजह से, कंट्रोल नहीं होने की वजह से इनका डिप्लीशन भी चालू हुआ, ठीक है। So went to British government और उन्होंने इनको कंट्रोल करने की मांग करी। तो यहां तक कहानी समझ में आती है कि अब ब्रिटिश गवर्नमेंट इनको कंट्रोल करेगी और उसको कंट्रोल करने के लिए ब्रिटिश गवर्नमेंट लेके आएगी regulating acts, यानी कि रेगुलेट मतलब उनका नियंत्रण करने के लिए एक्ट्स लेके आएगी, जिसको बोला जाता है regulating acts या फिर charter acts. तो ये आज हम पढ़ेंगे। बैकग्राउंड आपको समझ में आ गया क्यों आया charter acts, क्यों आए और आ, कौन कौन सा है ये भी हम देख लेते हैं। क्यों आए, क्योंकि ब्रिटिश इंडिया ब्रिटिश गवर्नमेंट को अब ईस्ट इंडिया कंपनी पे कंट्रोल करना था, ठीक है। सो, सबसे पहले आया regulating act 1773, फिर 81 सेटलमेंट एक्ट, फिर पिट्स इंडिया एक्ट 1784, 1793, 1813, 1833, 1853। हर 20-20 साल के गैप में ये जनरली charter acts निकालते थे हर 20-20 साल के गैप में ये चार्टर एक्ट। तो अब आप देख रहे हैं एक एक्ट को रिवाइज करने के लिए 20 साल का पीरियड था, या नई पॉलिसी लाने के लिए 20 साल का पीरियड था। तो इससे क्या मतलब है कि कम्युनिकेशन बहुत दूर था, बहुत दूर दो देश थे, उनमें कम्युनिकेशन, फिर उस पर वापस काम करना, आगे का प्रोसेस ले डाउन करना, इट वुड टेक टाइम। तो ये क्या करते थे, एक रेगुलेटिंग एक्ट लगाया, अब उसके साथ आप 20 साल चलो, फिर हम दूसरा रेगुलेटिंग एक्ट जो जो चेंजेस हमें करने हैं वो हम करेंगे, ठीक है। तो आप अगर गैप देखेंगे तो 1773, 1793, 1813, 1833, 1853 सब में 20-20 साल का डिफरेंस है हर चार्टर एक्ट में। हालांकि बीच बीच में कुछ ना कुछ अमेंडमेंट एक्ट भी आते थे कि भैया ये जो प्रॉब्लम है हमें हाथों हाथ दिख गई तो इसको थोड़ा सा रेक्टिफाई हम कर देते हैं। बट अगर चार्टर एक्ट की बात करें तो चार्टर एक्ट 20-20 साल के गैप में आते थे। क्लियर है बात? अब इनको हम पढ़ना चालू करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहला एक्ट हमारा regulating act of 1773, East India Company पे कंट्रोल किसका आ गया? ब्रिटिश गवर्नमेंट का। ये कंट्रोल इन्होंने ले लिया। अब से इन्होंने 1773 से इन्होंने क्या करना चालू किया, रेगुलेटिंग एक्ट्स निकालना चालू करे, जिसके थ्रू ये कंट्रोल करेंगे ईस्ट इंडिया कंपनी के मैनेजमेंट को, ठीक है। So this act was based on report of a committee headed by the British PM Lord North, ठीक है। लॉर्ड नॉर्थ नाम से एक इंसान थे वहां के पीएम, जिनका पहला चार्टर एक्ट इनकी कमेटी की रिकमेंडेशन के ऊपर बनाया गया कि किस किस रिकमेंडेशन पे इन्होंने हिंदुस्तान में आके सारी स्टडी करी और फिर उसकी रिकमेंडेशन पे वहां से एक एक्ट निकाला कि इस तरीके से हमारे को ईस्ट इंडिया कंपनी को कंट्रोल करना है, ठीक है। So governance of East India Company was put under British parliamentary control. किन के कंट्रोल में आ गई थी? ब्रिटिश की पार्लियामेंट्री कंट्रोल में आ गई थी, यानी कि ऊपर कौन था? ब्रिटिश माई बाप, और फिर ईस्ट इंडिया कंपनी हमारे देश में काम करती थी, ठीक है। Governor of Bengal nominated as the governor general of all three presidencies of Calcutta, Bombay and Madras. अब उस टाइम में क्या होता था, हमारा जो देश है तो उधर तीन मुख्य प्रेसिडेंसीज होती थी, ठीक है। इंग्लिश तीन प्रेसिडेंसीज हुआ करती थी, बॉम्बे, मद्रास और बंगाल। ये तीन प्रेसिडेंसीज के थ्रू ये कंट्रोल करती थी ईस्ट इंडिया कंपनी अपने अफेयर्स हमारे देश में। तो इन्होंने क्या करा, ईस्ट इंडिया कंपनी ने, East India sorry British government ने, उनको लगा कि यार ये क्या है, ये सेग्रीगेटेड है बहुत, बंगाल अलग है, बॉम्बे अलग है, मद्रास अलग है, तो इन लोगों में मैनेजमेंट अच्छे से नहीं हो पाता। तो इन्होंने क्या सोचा कि हम सारी पावर्स को क्या करते हैं, टुवर्ड्स बंगाल मूव करना चालू करते हैं। सेंट्रलाइजेशन, इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, सेंट्रलाइजेशन, कि हम सारी पावर्स एक तरफ ट्रांसफर करना चालू करते हैं और एक ही जगह से हम ये अकाउंटेबल रहेंगे हमारे को। तो इन्होंने क्या करा, यहां के गवर्नर जनरल एक अपॉइंट करा और उसको होल्ड दे दिया इन दोनों प्रेसिडेंसीज का भी, बॉम्बे और मद्रास प्रेसिडेंसीज का। इससे क्या हुआ, एक ही पॉइंट हो गया जहां से ब्रिटिश गवर्नमेंट कंट्रोल करेगी इनको।
एक ही पॉइंट हो गया, क्योंकि अगर तीन प्रेसिडेंसी इस पे अलग अलग तीन तीन गवर्नर है तो तीन जगह से अकाउंटेबिलिटी लो, तीन जगह से रिस्पॉन्सिबिलिटी लो, ब्रिटिश गवर्नमेंट के लिए ये थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक काम था। तो इन्होंने बोला यार सबसे पहले तो क्या करो, आप एक जो प्रेसिडेंसी है उसको मुख्य बनाओ। और इन्होंने सोचा कि बंगाल, क्योंकि वहां पे बहुत सारा ट्रेड होता था, फैक्ट्री सेटअप्स भी बहुत थे वहां पे ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के, तो इन्होंने क्या करा, सेंट्रलाइजेशन का प्रोसेस चालू करा। और इनकी अकाउंटेबिलिटी अब डायरेक्ट कहां से हो गई, बंगाल प्रेसिडेंसी से हो गई, रादर देन बॉम्बे और मद्रास से। बॉम्बे मद्रास किसको रिपोर्ट करेंगे, बंगाल प्रेसिडेंसी को, और बंगाल फाइनली फिर तीनों प्रेसिडेंसी की रिपोर्ट करेगा हमारी ब्रिटिश गवर्नमेंट को, ठीक है। और इनके जो फर्स्ट गवर्नर जनरल थे तो उनको क्या बोला गया, जो गवर्नर ऑफ बंगाल थे, पहले क्या होता था तीनों के अलग अलग गवर्नर, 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 लेकिन फिर इन्होंने क्या करा, एक ही गवर्नर जनरल बना दिया। जो गवर्नर था बंगाल का उसको नाम दे दिया गया गवर्नर जनरल, ठीक है, गवर्नर जनरल बोल दिया गया। और वो पहले थे वॉरेन हेस्टिंग्स, ये रही इनकी फोटो, क्या नाम था, वॉरेन हेस्टिंग्स। समझ में आई कहानी यहां तक? कहानी की तरह पढ़ेंगे ताकि समझ में आए, ठीक है। दूसरा क्या स्टेप लिया इन्होंने, Supreme Court was established in Calcutta in 1774। क्या हुआ, सुप्रीम COURT सेटअप कर दिया गया हमारे यहाँ पे कि कोई भी अगर हमारे लॉ जो हम एक्ट्स बना रहे हैं लागू करने के लिए, तो उस पर कोई भी अगर डिस्प्यूट होगा तो कहाँ पे सॉल्व होगा, हमारे सुप्रीम COURT में, यानी कि जो कि सेटअप किया गया कैलकाटा के अंदर 1774 में। और इसके पहले जज थे sir Elijah Impey, sir Elijah Impey इनका नाम था, जो कि यहाँ के पहले जज थे हमारे सुप्रीम COURT के। तो ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है, who was the first जज of Supreme Court in British India, तो वो थे सर एलिजा इम्फी। और तीन जज और थे, चैम्बर्स, लिमिन्स्टर एंड हाइड, लेकिन ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, तो आपको क्या पहले का नाम याद रखो, एलिजा इम्फी, ठीक है। ये थे हमारे यहाँ के पहले जज सुप्रीम COURT के। तो अब क्या कर दिया गया, कैलकाटा बंगाल जो है, बंगाल प्रोविंस प्रोविंस का जो गवर्नर है उसको बना दिया गवर्नर जनरल, और दूसरा सुप्रीम COURT सेटअप कर दिया गया कैलकाटा में 1774 में, ठीक है। Governor general was empowered to make rules, regulation and ordinance with the consent of the Supreme Court. अब गवर्नर जनरल जो था हमारे बंगाल का, जो बंगाल का गवर्नर था जिसको गवर्नर जनरल बना दिया, यानी कि वॉरेन हेस्टिंग्स, तो ये क्या करते थे, ये सारी रूल्स एंड रेगुलेशन बनाते थे तीनों प्रेसिडेंसी से रिलेटेड, बॉम्बे, मद्रास और कैलकाटा की बंगाल प्रेसिडेंसी को, with consultation with the Supreme Court, with consultation of Supreme Court, यानी कि Supreme Court plus governor general मिलके रेगुलेशंस और लॉ बनाते थे। काम किसका था, गवर्नर जनरल का, लेकिन उनको कंसल्टेशन लेना था सुप्रीम COURT से। तो अब एक बहुत दिखती सी बात है कि जब दो लोग, दो अलग अलग एंटाइटी एक ही काम को करेंगे तो उनमें कहीं ना कहीं कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट होगा, कहीं ना कहीं बसड़े चालू होंगी, क्योंकि दो आदमी सेम माइंडसेट के नहीं हो सकते। और यहाँ पे तो COURT में और भी लॉज भी हैं, उसके अकॉर्डिंग भी है, और ये थोड़े से ऑन इंस्टिंक्ट काम करने वाले लोग गवर्नर जनरल, तो दोनों में क्या हुई, आपसी मतभेद चालू होने लग गई, यानी कि जो ऑपरेशंस है वो स्मूथली कैरी ऑन नहीं हो पा रहे थे। ठीक है, यहां तक कहानी समझ में आई। फिर बढ़े आगे, तो 1773 में तो उन्होंने क्या करा, सुप्रीम COURT का सेटअप और वो बोल दिया, इधर गवर्नर जनरल को बोल दिया कि भैया आप गवर्नर जनरल हैं बंगाल के और आप भी लॉ बनाए with consultation with supreme court. लेकिन क्योंकि आगे आगे गाड़ी चली तो इनको मजा नहीं आया, गाड़ी स्मूथ से नहीं चल रही थी, क्योंकि दोनों में आपस में बसड़ हो रही थी, गवर्नर जनरल और सुप्रीम COURT में दोनों एक दूसरे के एरिया में इंटरफेरेंस कर रहे थे, क्योंकि यहां तक अभी क्या था, दोनों को क्लियरली डिफाइन नहीं किया गया था। आपको दोनों को बोल दिया गया था कि लॉ बनाने इन कंसल्टेशन, लेकिन आपको क्या करना पड़ता है, अगर लॉज को प्रॉपरली बनाना और इंप्लीमेंट करना है तो आपको सारा जो इनकी एक्टिविटीज है उनको सेपरेट करना पड़ेगा, क्लियरली डिफाइन करना पड़ेगा। तो इसी नजरिए से आया सेटलमेंट एक्ट 1781। तो मैंने आपको बताया पहला चार्टर एक्ट आया 1773 में, ठीक है, और फिर मैंने आपको बोला था कि 20-20 साल के गैप में आने हैं, तो आना तो ये बेचारा कब चाहिए था, 1793 में, मतलब नया चार्टर एक्ट क्या आना चाहिए था 1793 में। पर क्योंकि यहाँ पे जो सुप्रीम COURT और गवर्नर जनरल की भसड़ चल रही थी इतने साल, तो इन्होंने बोला कि यार अभी बीच में हमारे को क्या है, एक अमेंडमेंट एक्ट निकालने की जरूरत है, ये 20 साल तक ये हिसाब किताब नहीं चल पाएगा। तो इन्होंने बीच के अंदर निकाला सेटलमेंट एक्ट 1781, या इसको अमेंडमेंट एक्ट भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, अमेंडमेंट एक्ट 1781। तो क्या पर्पस था इसका, to rectify the errors of the regulating act of 1773। इसमें जो जो खामियां रह गई है 1773 में, उसको निपटाने का काम था। Both Supreme Court and Governor General Council was given control over company officials. Conflict of interest मैं आपको समझा ही चुका हूं। प्रॉब्लम क्या थी कि सुप्रीम COURT और गवर्नर जनरल दोनों की पावर्स क्या कर रही थी, इंटरसेक्ट कर रही थी, दोनों में प्रॉब्लम हो रही थी, कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट हो रहा था। इस वजह से हमें क्या करना पड़ा, हमें लाना पड़ा सेटलमेंट एक्ट 1781। क्या सोल्यूशन लिया, limited control of Supreme Court over company officers and control over them to towards Governor General Council, separation of executive from judiciary. तो क्या किया गया, इन दोनों की पावर्स को सेपरेट कर दिया गया, और यही बेस है आज भी हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में for the separation of power between legislative, executive and judiciary. तो अभी क्या किया गया इन्होंने, इन्होंने भी क्या करा, जुडिशरी एक्टिविटीज अलग कर दी, एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेटिव एक्टिविटीज दे दी हमारे गवर्नर जनरल को, और जुडिशरी एक्टिविटी हुई सुप्रीम COURT के पास। तो एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेटिव, कानून बनाना और कानून इंप्लीमेंट करने का काम किसके पास रहेगा? गवर्नर जनरल के पास। और उसके जो भी काउंसिल है, इसको सपोर्टिंग काउंसिल, इनके साथ एक काउंसिल भी होती थी चार जनों की, जो कि इनको सपोर्ट करती थी। तो ये वाले काम दे दिए गवर्नर जनरल और एग्जीक्यूटिव को। और जो जुडिशरी का काम था वो हमारा लॉ को इंटरप्रेट करना और लॉ को कंट्रोल करना। क्लियर है बात? So limited control of Supreme Court over company officer. तो कंपनी के जो ऑफिसर और कंट्रोल था वो सुप्रीम COURT से ले लिया, उसका मेन काम रख दिया जुडिशरी कि भैया आप न्याय देखो, आप देखो कि लॉ ढंग से हो रहा है इंप्लीमेंट या नहीं हो रहा है, और अगर कहीं पे भी ब्रीच हो रहा है, डिफेक्ट आ रहा है, तो आपको तब एक्शन लेना है, बाकी ज्यादा आप उंगली ना करें। क्लियर है? फिर भी अब जैसा मैंने आपको बताया कि ये बात भी समझ में आती है, लेकिन जैसा आपको पता है कि ईस्ट इंडिया कंपनी ने शर्त मानी थी, ईस्ट इंडिया कंपनी ने एक मिलियन की शर्त मांगी थी, मा-, मानी थी, एक मिलियन पाउंड्स हमें दें उधार, हम आपको कंट्रोल करने देंगे। क्यों? क्योंकि उन्होंने क्या सोचा था, ग्राउंड लेवल पे हम लोग हैं, ग्राउंड लेवल पे हम लोग हैं, ये लोग तो अपने देश में बैठे, ब्रिटिश, अ, ब्रिटेन में बैठे, तो हम पे कोई खासा कुछ उखाड़ नहीं सकते। तो इसलिए क्या जाए, पॉलिसीज जो थी ना वो बन तो रही थी, रूल्स बन तो रहे थे, 1773 में आया, फिर 1781 में एक अमेंडमेंट एक्ट आया, लेकिन वो प्रॉपरली लागू नहीं हो पा रहा था देश में, हमारे देश में, इंडिया पे वो एट ग्राउंड लेवल प्रॉपरली चीजें लागू नहीं हो पा रही थी। Reason being East India Company was not supportive, वो सपोर्टिव नहीं थी, तो वो बार-बार कोई ना कोई दिक्कतें उठा रही थी, जिससे इजीली हमारा काम पे स्मूथली, अ, स्मूथली काम नहीं चल रहा था ब्रिटिश गवर्नमेंट और ईस्ट इंडिया कंपनी के बाद में, आ, बीच में। सो फिर एक और एक्ट बीच में लाया गया, पिट्स इंडिया एक्ट 1784, ये लाया गया बाय विलियम पिट। विलियम पिट ये तब के प्राइम मिनिस्टर हुआ करते थे ब्रिटेन के, जिन्होंने लाया, अ, पिट्स इंडिया एक्ट 1784। ठीक है, अब क्या हुआ, ये जैसे मैंने आपको बताया इसका बैकग्राउंड क्या है, regulating act 1773 was not successful, EIC was not cooperating. इन कारणों से हमें बीच में वापस एक और एक्ट लाना पड़ा, पिट्स इंडिया एक्ट 1784। तो इन्होंने क्या करा, इन्होंने और इसको और आगे समझा कि भैया क्या प्रॉब्लम आ रही है, तो इन्होंने एक और निवारण निकाला। इन्होंने क्या करा, इन्होंने दो बॉडीज बना दी, एक बना दी COURT ऑफ डायरेक्टर्स और एक बना दी बोर्ड ऑफ कंट्रोल। तो COURT ऑफ डायरेक्टर जो कि ईआईसी के लोग होते थे ईस्ट इंडिया कंपनी के, उसमें क्या कर दिया, इनको दे दिया सुपरवाइजिंग ओनली कमर्शियल अफेयर। तो ईस्ट इंडिया कंपनी के सिर्फ कमर्शियल अफेयर को देखेगी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, और वहीं पे जितने भी पॉलिटिकल या मिलिट्री अफेयर्स हैं तो उसके लिए एक और बना दी बोर्ड ऑफ कंट्रोल। क्या बना दिया, बोर्ड ऑफ कंट्रोल। तो COURT ऑफ डायरेक्टर जितना भी कमर्शियल है, जितना भी ट्रेडिंग एक्टिविटीज है, जितना भी बिजनेस का काम है, वो काम तो इन्होंने दे दिया सीओडी को। ठीक है, कमर्शियल से सीओडी याद रख लेना आप, कमर्शियल का सी और COURT ऑफ डायरेक्टर्स का सी, ये दे दिया इसको। इसके अलावा बोर्ड ऑफ कंट्रोल को क्या दे दिया, political military and administrative reform.
जो भी मेन नेतागिरी का काम था, जो भी हमारे यहाँ पे पॉलिटिकल काम था, मिलिट्री अफेयर्स को मैनेज करना था, रक्षा करने वाला काम था, ये सब दे दिया हमने बोर्ड ऑफ कंट्रोल को। तो अब वापस क्या हुआ, हमने तोड़ दिया, हमने डबल गवर्नमेंट बना दी एक तरीके से, दो सिस्टम बना दिए, एक कमर्शियल विंग होगी, एक्टिविटी सिर्फ कमर्शियल देखें, और एक आपको सारा पॉलिटिकल मिलिट्री अफेयर्स आपको देखने। क्लियर बात। और जो ब्रिटिश जो कंपनी की टेरिटरीज थी इंडिया में, जो भी इस ईस्ट इंडिया कंपनी की टेरिटरीज थी ऑल ड्यूरिंग दिस वाइल, उनको नाम दे दिया गया ब्रिटिश पोजेशंस इन इंडिया। क्या बोल दिया गया, इन पे किसका ठप्पा लग गया, ब्रिटिश पोजेशंस इन इंडिया। तो पहले ईस्ट इंडिया कंपनी की टेरिटरीज हुआ करती थी, लेकिन अब इनको क्या नाम दे दिया गया, ब्रिटिश पोजेशंस इन इंडिया। ठीक है, so this was the main purpose of bringing Pitt's India Act 1784। फिर कहानी और आगे बढ़ी, तो अब तो 20 साल बाद 1793, 73 के बाद 1793 तो इनको लाना ही था, इनको नया रेगुलेटिंग एक्ट लाना ही था, charter act लाना ही था, तो वो ये लेके आ गए। क्या लाए इसके अंदर, It gave governor general more powers. अब जो गवर्नर जनरल था हमारे बंगाल में, जो आ, बंगाल प्रेसिडेंसी का जो गवर्नर था, जिसको हमने गवर्नर जनरल बना दिया था वॉरेन हेस्टिंग्स पहला, उसको और पावर दे दी, और मजबूत बना दिया, और कंट्रोल दे दिया of the government of the subordinate presidencies of Bombay and Madras. तो बॉम्बे और मद्रास की जितनी भी चीजें थी ना, वो सब हमने अब यहाँ पे ट्रांसफर कर दी, मतलब उस पर कंट्रोल भी दे दिया था। क्या दे दिया था, बॉम्बे और मद्रास के ऊपर इनको कंट्रोल भी दे दिया था। तो गवर्नर जनरल बहुत स्ट्रांग हो गया, और बाकी के गवर्नर जो थे छोटी मोटी प्रेसिडेंसीज के, दो प्रेसिडेंसीज के, वो उनके पास कोई एज सच पावर नहीं रही। साथ ही साथ इन्होंने ट्रेड मोनोपोली ऑफ ईआईसी को बढ़ा दिया 20 साल के लिए। क्या करा इन्होंने, ईस्ट इंडिया कंपनी की जो मोनोपोली थी ट्रेड करने की, उसको 20 साल और बढ़ा दिया, यानी कि 1813 तक कोई और ब्रिटिश कंपनी यहां पे धंधा नहीं कर सकती, सिर्फ ईस्ट इंडिया कंपनी ही धंधा करेगी 1813 तक। ये अग्रीमेंट यहां पे हो गया। ठीक है, members of the board of control and their staff paid out of the Indian revenues. तो जो हमने पिछले पेज में board of revenues, board of control पढ़ा, ये जो बोर्ड ऑफ कंट्रोल की एक बॉडी बनाई गई थी, इनके जो मेंबर्स थे उनको पैसा कौन देगा, उनको पैसा देगा हमारा देश का जो पैसा आ रहा है, यानी इंडियन रेवेन्यूज से। ठीक है, were to be paid out of the Indian revenues. Courts were given power to interpret rules and regulation. तो जो भी रूल्स एंड रेगुलेशन हमारे गवर्नर जनरल साहब बना रहे थे या ब्रिटिश गवर्नमेंट से बनते हुए आ रहे थे, उनको इंटरप्रेट करने का काम कौन करेगा, हमारे देश का सुप्रीम COURT. ठीक है, तो अब आता है charter act of 1813। तो अब हम पहुंचे 20 साल और जैसे तैसे निकाले, 1793 में आया हमारा लास्ट, फिर 20 साल हमने आगे निकाले 1813 तक। तो अब 1800 इन 20 साल में भी क्या हुआ, ईआईसी कोऑपरेट नहीं कर रही थी, ईआईसी के मैनेजमेंट प्रॉपरली नहीं हो पा रहे थे, कुछ प्रॉब्लम्स हो रही थी। साथ ही साथ जो हमारा इंडियन लोग थे वो भी अब रिफॉर्म्स की डिमांड कर रहे थे कि आप लोग जिस तरीके से हमारे यहाँ पे सिस्टम कर रहे हैं वो सही नहीं है, आप अत्याचार कर रहे हैं, बहुत ज्यादा आवाजें उठने लग गई थी। तो इसके संदर्भ में अब लाया गया, इसके रिप्लाई में लाया गया charter act 1813। इसमें एक और बैकग्राउंड है कि continental system of Napoleon close European ports for British trade. तो इसका वैसे ऐसा कोई इंपॉर्टेंस आपके लिए नहीं है, पर आपको एक बार समझना चाहिए कि नेपोलियन जो फ्रेंच रूलर था एक, तो उसने क्या करा, ब्रिटिशर्स के लिए यूरोपियन पोर्ट्स बंद कर दिए ट्रेड करने के लिए, क्योंकि ब्रिटिश की इकलौती कंपनी थी ईस्ट इंडिया कंपनी जो यहाँ पे ट्रेड कर रही थी, और किसी ब्रिटिशर्स या और किसी कंट्री को ट्रेड में एनकरेज नहीं किया जा रहा था, कोई दूसरी कंट्रीज आती भी थी तो उनके साथ वॉर अफेयर हो जाते थे। तो अब नेपोलियन ने क्या करा, इन्होंने यूरो, यूरोपियन बॉर्डर्स सील कर दी ब्रिटिश ट्रेड के लिए। यूरोपियन बॉर्डर्स में जहां जहां उनकी रूलिंग थी, जहां जहां फ्रेंच एलाई या फ्रेंच एलाई, फ्रेंच खुद या फ्रेंच एलाइज जहां पे रूल कर रहे थे, उन्होंने ब्रिटिशर्स के लिए ट्रेड बंद कर दिया। क्लियर है बात? तो अब इससे क्या हुआ, इंग्लिश जो बिजनेसमैन थे जो वो थे, वो लोग क्या बोले कि अब हमारे को इंडिया में मौका दो, हमें इंडिया में भी जाके ट्रेड करना है। एक तो नेपोलियन ने पहले परेशान कर रखा है और वहां पे ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी इकलौती कंपनी है, तो दूसरी कंपनीज को भी आपको एनकरेजमेंट करना चाहिए या फिर आपको मौका देना चाहिए। तो English businessman demanded share in Indian trade and demanded end to the monopoly of EIC. तो यहां पे ईआईसी की मोनोपोली खत्म करने की बात उठी। क्लियर है बात, इस वाले चार्टर एक्ट के through. So territories of EIC greatly expanded, difficult to function both commercial and political entity. अब क्या प्रॉब्लम और आ रही थी, एक और प्रॉब्लम आ रही थी कि भैया जो ईआईसी है वो फैलता जा रहा था हमारे भारत देश में अलग अलग कोनों तक, तो इसका मैनेजमेंट और डिफिकल्ट होता जा रहा था। इजी नहीं था कि पॉलिटिकल कमर्शियल विंग दोनों साथ साथ हम मैनेज कर सकें, कहीं ना कहीं कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट और प्रॉब्लम्स क्रिएट होने लग रही थी। क्लियर है बात? साथ ही साथ जैसा मैंने आपको बताया, आ, क्या बताया, pressure to bring social reforms in India. तो जो यहाँ हमारे हिंदुस्तानी लोग थे वो भी अब क्या करने लग गए थे, वो रिफॉर्म्स की डिमांड कर रहे हैं कि आप प्रॉपर मैनेजमेंट करें, आप तरीके से हमारा सिस्टम लागू करें, अगर आपको हमारे को गवर्न भी करना है तो एक प्रॉपर तरीके से किया जाए। डिमांड्स उठने लग गई सोशल रिफॉर्म्स इन इंडिया की। यहाँ तक हम क्या मान के चले थे कि अंग्रेज हमारे माई बाप हैं। यहाँ पे इस इस समय जो जनता थी इस देश की वो मानती थी कि अंग्रेज हमारे माई बाप हैं, पर कम से कम अगर हमारे माई बाप हो तो कम से कम हमारे को तरीके से तो चला लो, एक रूल्स रेगुलेशन। तो यहाँ के कुछ छोटे मोटे जो लोग होते थे छुटपुट, तो आंदोलन चालू होना चालू हो गए सोशल रिफॉर्म्स के लिए। ठीक है, फिर आया charter act 1813, यही पढ़ रहे हैं हम। सो इन्होंने क्या करा, जैसे मैंने आपको बताया ट्रेड मोनोपोली की डिमांड हुई और उसके चलते हुए ईस्ट इंडिया कंपनी की ट्रेड मोनोपोली को खत्म कर दिया गया। ट्रेड मोनोपोली को खत्म कर दिया गया ईस्ट इंडिया कंपनी की इन इंडिया। पहले सिर्फ इनके पास हक थे, अब और भी ब्रिटिश कंपनी आके यहाँ पे ट्रेड कर सकती है। हालांकि दो जगह, चाय के धंधे में और चाइना के साथ ट्रेड में, दोनों में क्या किया गया, एक्सक्लूसिव मोनोपोली अभी भी ईस्ट इंडिया कंपनी की थी, चाय और चाइना।
राइमिंग है चाय और चाइना, ठीक है। तो tea and trade with China में अभी भी इनके पास एक्सक्लूसिव राइट थे। साथ ही साथ क्रिश्चियन मिशनरीज को और बोल दिया गया कि भैया अब आओ आप और हमारे देश में, मतलब भारत में आप अपनी क्रिश्चियन क्रिश्चियनिटी फैलाओ, जिसको बैप्टिज्म भी बोलते हैं। यहाँ पे लोगों को क्रिश्चियन कन्वर्जन चालू हो गया। जो भी गरीब असहाय लोग थे उनको मदद के तौर पे क्रिश्चियन मिशनरीज इनको धर्म कन्वर्ट करती थी। साथ ही साथ यहाँ पे वेस्टर्न एजुकेशन को फंड करने के लिए एक लाख रुपए का एनुअल फंड भी दिया जाता था। एक लाख रुपए आज के नहीं, एक लाख रुपए उस टाइम के, तो it was a huge amount. तो बजट में से एक लाख रुपए वेस्टर्न एजुकेशन को इंपार्ट करने के लिए भी दिया जा रहा था इन लोगों को, ताकि इस देश में अगर बच्चा पढ़े भी तो वेस्टर्न एजुकेशन पढ़े, वेस्टर्न कल्चर डेवलप हो, क्योंकि यहाँ पे कॉलोनी वो ऐसी बनाना चाहते थे, वो आगे छोड़ना नहीं चाहते थे ब्रिटिशर्स इसको, वो एक इंग्लिश कॉलोनी इसको बनाना चाहते थे। तो वो चाह रहे थे कि अब इनका कल्चर वेस्टर्न हो जाए rather than the traditional culture of their mainland. Clear है बात? Similarly local autonomous body were allowed to levy taxes. अब क्योंकि जैसा मैंने आपको बताया सोशल रिफॉर्म्स हो रहे थे, तो जो लोकल ऑटोनोमस बॉडीज थी, लोकल राजे रजवाड़े थे छोटे मोटे, उनको खुद का टैक्स कलेक्शन करने का मौका दे दिया गया, क्योंकि अब ये गवर्न करना चाह रहे थे। अब यहाँ पे क्या है, इनका ब्रिटिशर्स का माइंडसेट भी ये नहीं था कि हम इनको स्लेवरी रख रहे हैं, ये हमारे आ, गुलाम रहेंगे, ऐसा नहीं, ये हमारी टेरिटरी रहेगी, हमारे ही लोग रहेंगे, ये इंग्लिश टेरिटरी बन जाएगी। क्लियर है बात? तो इन्होंने छोटे मोटे जो ऑटोनोमस बॉडीज थी उनको बोला कि आप अपने टैक्स लगाएं, अपनी स्टेट अपनी प्रोविंसेस में टैक्स लगाएं, और जो भी कलेक्शन है वो आप अपने पास रखें और उसके थ्रू अपनी अपनी एरिया को आप मैनेज करें। हमारा देश कैसे मैनेज करता है हमारे देश को? आ, आ, देश के जनता से पैसा लेके और उसी टैक्स को डिस्ट्रीब्यूट करता है पूरी कंट्री में या सर्विसेज देता है। तो इसी तरीके से लोकल ऑटोनोमस बॉडी को हमने परमिशन दे दी, यानी कि ब्रिटिशर्स ने परमिशन दे दी कि आप टैक्स लगाएं और उस टैक्स से अपना संचालन करें अपने एरिया का। क्लियर है बात? फिर आता है चार्टर एक्ट ऑफ 1833। और आगे चले हम 1833 पे, 20 साल और आगे बढ़े धीरे धीरे धीरे, ठीक है। तो this was the final step of centralisation. All legislative power of governor of Bombay, Madras and Bombay were shifted to governor general of Bengal. तो मैंने जैसा आपको बताया कि ये बॉम्बे मद्रास, ये इन दोनों की सारी पावर्स, लेजिस्लेटिव पावर अब आ गई बंगाल के पास। कहां गई अब? सारी पावर्स आ गई बंगाल के पास। तो पहले जैसे क्या होता था, मेन आदमी तो वही था बंगाल का गवर्नर जनरल, लेकिन यहां पे भी लोकल आप अपनी प्रोविंसेस के रूल्स एंड रेगुलेशन तो बनाते थे, लेजिस्लेशन करते थे, लेकिन अब क्या कर दिया गया, अब सिर्फ एक ही जगह से कानून बनेगा, वो बनेगा बंगाल से। पहले ये कानून बनाते थे लेकिन अकाउंटेबल होते थे बंगाल के गवर्नर जनरल को, और फिर गवर्नर जनरल बंग, जो बंगाल का था वो अकाउंटेबल होता था ब्रिटिश Parliament को। लेकिन अब क्या कर दिया इन्होंने, इन्होंने सारा कानून कौन बनाएगा, टोटल लेजिस्लेटिव पावर्स दे दी बंगाल के गवर्नर जनरल को।
Governor General of Bengal became more powerful, turn into the Governor General of India. अब इसको क्या बोल दिया गया? गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया। क्या बोल दिया गया? भारत देश का गवर्नर जनरल। पहले गवर्नर जनरल थे, लेकिन अब गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया हो गए हैं, ठीक है। Ended activities of EIC as commercial body, made it purely administrative body. अब क्या हुआ, ईस्ट इंडिया कंपनी के जो भी अफेयर्स थे कमर्शियल, ईस्ट इंडिया कंपनी क्योंकि मोनोपोली तो पहले ही खत्म कर दी थी 1813 में, लेकिन अब आते आते इनको बोल दिया कि भैया तुम धंधे से भी जाओ, तुम तो सिर्फ एडमिनिस्ट्रेशन करो, हमारी जो प्रॉपर्टीज हैं यहाँ पे देश में ब्रिटिश पोजेशन है, उनको मैनेज करो, एडमिनिस्ट्रेटिव काम करो, एग्जीक्यूटिव काम करो, इंप्लीमेंटेशन का काम करो, बाकी ना पैसा तुम लेके जाओगे ना तुम्हारा कोई कंट्रोल है। क्योंकि क्या हो रहा था, ईस्ट इंडिया कंपनी यहाँ पे कोऑपरेट करने नहीं दे रही थी, जो पॉलिसीज ब्रिटिश गवर्नमेंट की थी वो लागू नहीं होने दे रही थी, क्योंकि रूट लेवल पे इनके लोग थे और वापस मोनोपोली के अगेंस्ट बहुत सारी चीजें उठ रही थी, तो मोनोपोली तो इनकी पहले ही खत्म कर दी, अब इनके कमर्शियल विंग को भी काट दिया गया और इनको बोला आप एडमिनिस्ट्रेशन संभाले। अभी मैं समझाऊंगा कि ये क्यों नहीं कोऑपरेट कर रही थी, इनके पास क्या पावर थी कि ये कोऑपरेट करने में बीच में राड़ा कर रही थी, किस वजह से इनके पास या क्या पावर थी इनके पास, ठीक है। Slavery system in India was declared illegal through this charter act. वापस जैसे मैंने अभी आपको बताया, गुलामी के अगेंस्ट बातें उठने लग गई थी कि हमें गुलाम मत मानो, हमें तरीके से रूल करो, तो यही सिस्टम इधर हुआ कि स्लेवरी सिस्टम को बैन कर दिया गया। हालांकि स्लेवरी फिर भी आ, चलती थी पूरे देश में, बट ऑफिशियली इसको यहाँ पे बैन कर दिया गया, ठीक है। Provided for establishment of law commission for consolidation and codification of Indian law. तो अब क्या हुआ, लॉ कमीशन की भी डिमांड हुई और सोशल रिफॉर्म्स की जो डिमांड हो रही थी उसी के साथ हमारे लॉ की भी डिमांड हुई कि भैया जो कानून आ रहा है उसको तरीके से कोडिफाई करो, क्लासीफाई करो और फिर लागू करो। तो इसलिए क्या हुआ, लॉ कमीशन का सेटअप भी हुआ और उस फर्स्ट लॉ कमिश्नर कौन बने, चेयरमैन बने लॉर्ड मैक्वेले, ये इनके पहले चेयरमैन थे 1835 में, ठीक है। Governor General Council got full powers regarding revenue and a single budget of the country was prepared by the Governor General. तो गवर्नर जनरल जो था बंगाल का, सारी पावर्स वैसे भी किसके पास मूव कर गई थी, गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल के पास। तो अब पूरे देश का बजट भी कौन रिलीज करता था, गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल। पूरी रेवेन्यू की सारी आ, ताकत कहां पे आ गई थी, गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल पे, और फिर वो हमारे को रिपोर्ट करता था ब्रिटिश गवर्नमेंट को, ठीक है। First time Governor General government was known as Government of India, ये वही बात है, and his council was known as Indian Council. तो वो जब गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया बन गया तो उसकी गवर्नमेंट भी क्या हो गई, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हो गई, और उसकी काउंसिल भी क्या हो गई, इंडियन काउंसिल हो गई। समझ में आती है बात, सिर्फ इंडिया वर्ड लगा दिया क्योंकि वो देश का एक तरीके से राजा बन गया।
ठीक है, regulation were now called acts. और एक और चीज आई कि regulation were now called as acts. क्यों? बात तो एक ही है, रेगुलेशन एक्ट मोटा मोटा एक ही बात है, लॉज एक्ट एक ही बात है, तो फिर इसको एक्ट क्यों बोला गया? क्यों बोला गया? क्योंकि जैसा आपको पता है बॉम्बे, मद्रास और बंगाल, ठीक है, ये बंगाल प्रोविंस है, ठीक है, यहाँ का जो गवर्नर जनरल है वो ही अब लॉ बना रहा है सब जगह के, और वो लॉ पूरे देश में मान्य है, बाइंडिंग है, आपको फॉलो करने पड़ेंगे। पहले क्या होता था, लोकल लोकल प्रोविंसेस के लोकल लोकल जो भी गवर्नर थे या जो भी बॉडीज थी वो वहां के लॉ बनाते थे और उनको रेगुलेट करते थे, रेगुलेशन बनाते थे और उसको लागू करते थे। तो डिफरेंस होता था, यहाँ का लॉ अलग, यहाँ का लॉ अलग, यहाँ का लॉ अलग, यहाँ का रेगुलेशन अलग, यहाँ का रेगुलेशन यहाँ का अलग, ठीक है। लेकिन अब क्या है, क्योंकि गवर्नर जनरल सब कुछ सेंट्रलाइज हो गया है, सब कुछ गवर्नर जनरल के पास पहुंच गया है और बंगाल के पास, तो अब लॉ कौन बनाएगा? सिर्फ गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल ही बनाएगा और वो पूरे देश पे बाइंडिंग होगा। ये बात हो गई तय, ठीक है। तो इसलिए अब इसको क्या बोल दिया, एक्ट। और इसने जो लॉ बनाया है वो अप्रूव्ड होगा बाय दी British Parliament. कौन करेगा? जो British Parliament है, क्योंकि अकाउंटेबल है उसको, तो ये लॉ बनाएगा, वहां से अप्रूव कराएगा, फिर पूरे देश में लागू किया जाएगा। और first time in trust for his majesty used for the company territories in India. तो कंपनी की जो भी टेरिटरीज थी ईस्ट इंडिया कंपनी की, उसको हम ब्रिटिश पोजेशन बोलने लग गए थे, ये हमने पढ़ा। साथ ही साथ ईस्ट इंडिया कंपनी को एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी बना दिया, इनको कमर्शियल विंग भी ले ली इनकी, सिर्फ एडमिनिस्ट्रेशन लेते हैं, इसलिए इनको ये भी बोला जाता था holder in trust, holder in trust of British property, her majesty, his majesty. तो क्या है, जो भी आपका जितनी भी ईस्ट इंडिया कंपनी की जो टेरिटरीज थी जो कि ट्रांसफर हो गई ब्रिटिश गवर्नमेंट के नाम पे, और ईस्ट इंडिया कंपनी को अब क्या बना दिया है, सिर्फ होल्डर्स इन ट्रस्ट, कि भैया आप हमारी प्रॉपर्टी को एडमिनिस्टर कर रहे हो इस देश के अंदर, भारत के अंदर, पर है सब कुछ ब्रिटिश क्राउन का, आपका नहीं है। तो ईस्ट इंडिया कंपनी का तो पूरा अस्तित्व वजूद ही खत्म हो गया यहां तक आते आते 1833 तक आए ये थे, घुसाया इन्होंने देश में, लेकिन अब इन लोगों को टाटा बाय बाय का इनका समय आ रहा था। क्लियर है? Attempted to introduce open competition for covenanted civil services. So covenanted civil services क्या होती है? यही चीज थी जो मैंने आपको शुरू में बताया था कि ईस्ट इंडिया कंपनी कोऑपरेट नहीं करती थी। क्यों नहीं करती थी? क्योंकि इनके सिविल सर्विस जो थी, जो मैनेजमेंट करती थी, कोवेनेंटेड सिविल सर्विस जो थी, वो मैनेज करते थे इनके बंदे। तो ये क्या होता है कोवेनेंटेड सिविल सर्विस क्या है? ये हाई सिविल सर्विस है। जैसे आज की तारीख में हमारी UPSC करवाती है सिविल सर्विस, तो वैसे ही हायर ग्रेड सिविल सर्विस तब कौन कर रहा था? आ, तब यहाँ पे किसके बंदे होते थे? यहाँ पे बंदे होते थे ईस्ट इंडिया कंपनी के। और जो COURT ऑफ डायरेक्टर्स था उससे आपको परमिशन लेनी पड़ती थी। फिर एक कॉलेज होता था ब्रिटेन में, हेलबेरी कॉलेज, वहां से जाके जो बच्चा या जो भी बंदा ग्रेजुएशन करेगा या डिग्री लेगा वो अपॉइंट किया जाता था यहाँ पे सिविल सर्विसेज में, सिविल हेड वो लोग कहलाते थे। लेकिन क्योंकि ये COURT ऑफ डायरेक्टर जो कि ईस्ट इंडिया कंपनी की एक बॉडी थी, सारा कंट्रोल किसका था? ईस्ट इंडिया कंपनी का था। यहाँ पे आज तक, यहाँ पे क्या था, आज तक इसका कंट्रोल था ईस्ट इंडिया कंपनी का। तो जितनी भी कोवेनेंटेड सिविल सर्विसेज होती थी उन पे बंदे किसके बैठते थे? ईआईसी के, ईस्ट इंडिया कंपनी के। तो इनके बंदे बैठते थे, लेकिन पॉलिसी कौन बना रहा था? ब्रिटिश गवर्नमेंट। तो पॉलिसी बनाने का काम उनका था, लेकिन एग्जीक्यूट करने का काम इनका था। और एग्जीक्यूशन के टाइम पे क्या था, ईस्ट इंडिया कंपनी के बंदे थे, तो वो ढंग से उसको एग्जीक्यूट ही नहीं करते थे, वो उनको ढंग से एग्जीक्यूट ही नहीं करते थे। ये इसमें सारा दिक्कत ये थी, सारा राड़ा क्या था कि ये लोग उसको एग्जीक्यूट नहीं होने देते। तो इस वजह से, इस वजह से क्या करा गया, पहली बार डिमांड रखी गई कि भैया कोवेनेंटेड सिविल सर्विसेज में अब दूसरे बंदे भी बैठेंगे, ओपन करो इसको, रिस्ट्रिक्टिव मत करो कि सीओडी के रिकमेंडेशन के थ्रू ही इसमें कोई बंदा बैठेगा, ईस्ट इंडिया कंपनी के बंदे ही बैठेंगे। ठीक है, फिर आता हमारा लास्ट charter act 1853, last charter act 1853। So a separate governor for Bengal was to be appointed, ये तो हो ही गया पहले, ये गलत है। A separate governor for Bengal, separated legislative and executive function of governor general's council. अब क्या किया गया, अब एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेटिव फंक्शन तो जो थे गवर्नर जनरल के, उनको भी सेपरेट कर दिया गया। तो पहले के अगर आपको याद हो तो सुप्रीम COURT अलग कर दिया गया था, यानी कि जुडिशरी एक्टिविटीज अलग कर दी गई थी गवर्नर जनरल से, गवर्नर जनरल से जुडिशरी एक्टिविटीज अलग कर दी गई थी इनके कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट को हटाने के लिए। लेकिन अब गवर्नर जनरल के भी क्या कर दिए गए, लेजिस्लेटिव पार्ट अलग कर दिया और एग्जीक्यूटिव पार्ट अलग कर दिया, क्योंकि कोऑर्डिनेशन और ज्यादा इंप्रूव हो सके। So governor general executive council बनाई गई 4 मेंबर्स की, जो इनके साथ शुरू में मैंने आपको बताई थी एक काउंसिल रहती थी, काउंसिल ऑफ 4 बोलते थे जिसको, और एक नई लेजिस्लेटिव काउंसिल क्रिएट करी गई 6 लोगों की, जिसको एग्जीक्यूटिव काउंसिल बोला जाता था या executive, executive council of India बोला जाता था, जो कि अलग से 6 लोगों की, जिसको मिनी Parliament के नाम से भी, मिनी Parliament के नाम से भी जाना जाता था। क्या नाम था? Mini parliament, council of India, legislative council of India. Legislative part अलग कर दिया, एग्जीक्यूटिव वही वाले कर रहे थे, अब लेजिस्लेटिव पार्ट क्या कर दिया, इन काउंसिल की रिकमेंडेशन पे बनेगा। 6 लोग अपॉइंट करे गए। 6 लोग अपॉइंट कैसे करे गए, तो 4 तो मद्रास, बॉम्बे, बंगाल, आगरा की गवर्नमेंट में से करे गए। अब गवर्नमेंट क्योंकि ब्रिटिशर्स की है तो बंदे भी हैं तो ब्रिटिशर्स के, लेकिन अब इनका स्पेसिफिक काम हो गया लेजिस्लेशन का। पहले ये दोनों काम करते थे, लेजिस्लेशन भी, कानून भी बनाते थे और एग्जीक्यूट भी करते थे, लेकिन प्रॉपर एग्जीक्यूशन न होने की वजह से क्या किया गया, इनको एग्जीक्यूटिव वाला पार्ट अलग कर दिया, लेजिस्लेटिव वाला पार्ट अलग कर दिया। क्लियर है?
फिर it gave indefinite extension to EIC, it gave indefinite extension to EIC. East India Company के लिए अब क्या करा, जहां पे हम 20-20 साल से उनको बढ़ा रहे थे उनकी मोनोपोली को, यहाँ पे इनडेफिनेट एक्सटेंशन कर दिया, यानी कि कोई भी टाइम पीरियड अलाउ नहीं करा और इनको बोल दिया कि अभी तो आप कर लो, लेकिन हमें जब मन करेगा हम आप पे लात मार देंगे, ये तैयार है। मतलब कोई भी टाइम कंस्टेंट नहीं रखा या टाइम बाइंडिंग नहीं रखा। हमें लगेगा 4 दिन बाद भेजना है तो हम 4 दिन बाद भेज देंगे, हमें लगा 20 साल कंटिन्यू करना है, कंटिन्यू करना है तो आप 20 साल कंटिन्यू कर लेना, but we are not putting any time barrier या टाइम लिमिट टू इट। ठीक है। इंट्रोड्यूस ओपन कंपटीशन सिस्टम, वापस वही हुआ जो कोवेनेंटेड सर्विसेज की हम बात कर रहे थे, अब 1853 में लागू हो गया। 1833 में क्या था, डिमांड रखी गई थी कि ओपन कोवेनेंटेड सर्विस होनी चाहिए, लेकिन अब क्या कर दिया गया, अब इसको ओपन कर दिया गया, anybody can be appointed as the civil servant in India. अब इंडियंस को भी अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। क्लियर है। This act followed report of the governor general Dalhousie for improving the administration of company. और ये जो भी चार्टर एक्ट 1853 आया था, ये किसके बेस पे आया था, डलहाउजी जो गवर्नर जनरल थे उनकी रिकमेंडेशन के अकॉर्डिंग जो रिपोर्ट थी, उसके बाद आपको 1853 आपका आया। क्लियर है बात? ठीक है। तो ये जो थे चार्टर एक्ट, इसको हम बाद में पढ़ेंगे, इसको हम so this was about the charter act, regulating act जो पास किए गए किस दौरान, इस टाइम को बोलते हैं, एक बार मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूं, इस टाइम को जो बोलते हैं 1773 से 1858 तक ये जो पीरियड था ये कहलाता था company rule, क्योंकि यहाँ पे कंपनी एग्जिस्टेंस में थी और company rule करती थी। लेकिन धीरे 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 जैसा हमने पढ़ा कंपनी का टाइम खत्म होता गया और इसको आफ्टर 1853, अभी तक कंपनी है वो एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शन कर रही है, मोनोपोली खत्म करी गई है, लेकिन एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शन अभी भी कर रही है। लेकिन आगे जाते जाते 1858 के बाद कंपनी का नामो निशान ही हट जाएगा। सिपाही म्यूटिनी होगी 1858 में, जहां पे मंगल भैया और लक्ष्मी दीदी को थोड़ी सी नाराजगी हो गई और उन्होंने बहुत सारी उठापटक कर दी इनके साथ। तो 1858 के बाद तो क्या हुआ, कंपनी हटी गई, सिर्फ ब्रिटिश गवर्नमेंट रह गई। क्लियर है बात? तो इसको बोला जाता है 1773 से लेके 1773 से लेके 1858 तक company rule, और 1858 से जब तक हम आज़ाद हुए 1947 तक इसे बोला जाता है crown rule. क्या बोला जाता है? Crown rule. क्योंकि अब फिर क्या हो गया, रूल सिर्फ ब्रिटिश एम्परर का हो गया, ब्रिटिश मोनार्क का हो गया, कंपनी का अस्तित्व खत्म हो गया। क्लियर है? तो आज हम यहां तक पढ़ेंगे, कल हम पढ़ेंगे इस सेकेंड पार्ट को, crown rule में क्या-क्या हुआ, आने वाले 1947 तक क्या-क्या चीजें हुई।